नमस्कार मैं हूँ अदित्यवेश शर्मा और आज किस वीडियो में मैं एक टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ क्योंकि ये बहुत इंपोर्टेंट हो चुका है आपने देखा भी हिमाचर में काफी तेज बारिशें हुई इतनी ज्यादा तेज बारिश हुई कि जितनी भी नदियां थी हमारी आउट अफ कंट्रोल हो गई लोगों के घर बहके चले गए कई पुल तूट गए कई उनके बिल्डिंगे तूट गई घर तूट गए जंगलों में नुकसान हुआ शेहरों में नुकसान हुआ हर जगा पे नुकसान है नुकसान चाहे वो ग्रामेंट श पता बोल देते हैं हम कि ये तो natural है पर इस चीज में एक चीज चिपी हुई है नेचर हम से बात करना चाहती है अब नेचर भी हम इंसानों से दुखी हो चुकी है हम लोग ने इतनी constructions कर दी हमें अपने गाड़ियों के लिए पारकिंगे चाहिए हमें बड़े-बड़े घर च खूब ज़दा पैसा हो हम सभी इंसान बस इसी दौड़ पे दौड़े जा रहे हैं और बस हम जीतना चाहते हैं इन सभी चीजों को पाना चाहते हैं और हमने नेचर जो हमारी मदर है हमने उसे ही छोड़ दिया कई बड़े-बड़े शहर बने हैं हिमाचल में भी कई जग टाइम से शिम्ला में रहा हूँ, तो शिम्ला में मैंने देखा, मंडी में भी मैं रहा हूँ, तो बैने देखा है, कि पहले बहुत ही कम मकान होते थे, जैसे जैसे जनसम क्या बड़ी, तो मकान भी बड़े, पर मकान तो हम लोग उने बनाए, पर हमने कई पेड़ों की कुर्म नेचर ने हमें जबाब दिया, मैं तो कहता हूँ ये नेचर ने हमें एक सिगनल दिया है, कि नेचर ये बोलना चाहती है कि मेरे साथ खिलवार करना बंद करो, पेड़ों को मत काटो, जानवरों को मत मारो, इंसान पर मानी नीरा, क्योंकि हमें फनीचर चाहिए, अगर हम देता है कम से कम कई लिटर ऑक्सिन देता है और हम उन पेरों को ही काट लें और इससे ग्लोबल वामिंग भी हो रही है हमारी पूरी की पूरी जो पित्वी है वो खत्रे में आ चुकी है हिमाचल का यह एक्जेम्पल आप देखिए कितरा नुकसान हुआ है अब यह अब वो व नेचर को नहीं दे सकते क्या हम एक पेर नहीं लगा सकते क्या अगर जगा नहीं है तो क्या हम एक गंबला नहीं लगा सकते उसमें कोई प्लांट नहीं लगा सकते अब वो वक्त आ चुका है कि नेचर से जितना कुछ हमें मिला है नेचर को वापस हमें करना चाहिए तब य ले आती है, जितना भी यह landslides हो रहे हैं, पेड टूट रहे हैं, यह सारी की सारी चीज़ने control में आ जाएंगे, हम फोल इन सडके चाहिए, और हम पेड़ों को काटते हैं, और फॉर्मिल्टी में क्या करते हैं, छोचोटे पेड़ों को लगा देते हैं, छोचोटे पौदे ल बढ़ गई है, वो क्यों आ रहे हैं हमारे घरों में, वो इसलिए आ रहे हैं कि जंगलों में कुछ बचाई ही नहीं है, पेड़ पौदे ही नहीं बचे, फलदार विक्षी खतम हो गए हैं सारे के सारे, हमें फलदार विक्ष लगाने चाहिए, और oxygen अधिक से अधिक रहे, उसको भी maintain करना चाहिए और हमें पीपल के पेड़ लगाने चाहिए, अब वो वक्त आ गया है, जैसा पुरारे यूगों में होता था, दौपर यूग में होता था, सत्यूग के समय की बाते हैं, उस समय पेड़ों की पूजा होती थी, पेड़ लगाए जाते थे, पर अब अब बिल्कुल भी ऐसा नहीं रहा, अब वो वक्त आ चुका है कि हमें पेड़ों को लगाना चाहिए, और हमें प्रकृति की मदद करनी चाहिए, तब ही प्रकृति भी हमारी मदद करेगी, क्योंकि जैसा हम नेचर को देंगे, वैसे ही नेचर हमें देगी, एक दावत भी ह न्यूटन के ठर लॉर में, तो जैसा एक्शन हम करेंगे, वैसे ही रियक्शन हमें मिलेगा, तो बस मैं यह message देना चाहता हूँ, और मैं आप सभी लोगों से एक परिकी request करना चाहता हूँ, कि जितने भी NGOs हैं, जो पेड़ों के लिए काम करती हैं, पेड उगाती हैं, या प्रकृति नेचर से रिलेटेड जो भी work करती हैं, उनकी मदद कीजिए, या खुद की भी आप NGOs बनाईए, या खुद की भी organization बनाईए, या अगर भी ना organization के आप काम करना चाहते हैं, तो पेड लगाए और नेचर को बचाएं, क्योंकि अगर हम सब मिल के पेड़ों को प्रेगा, धन्यवाद!